इस्टेबल एक्जाम के लिए सबसे महत्पून कोशन देखेंगे रिजिनिंग के जो कि आपके कल के एक्जाम में आ सकते हैं तो वीडियो श्टार्ट करने से पहले आप लोगों से एक बात कहूंगा जो लोग नए हैं तो प्लीज चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें चलिए सुरू करते हैं कोशन को करने से पहले निर्देश दिया गया है निमलिखित प्रस्णों में दिये गए बिकल्पों में से संबंद सब्त अच्छरों अत्वा संख्या को चुनना जैसे कि 63 कोशन है यहाँ पर लगा हुआ है कोशन मार्क तो जो तरीका आपका पहले से दुसर संख्या कंड पियो करते हैं ौप्सण डि दस्ताने का प्रियो किया जाता है बॉकसिंग के खेल में अगला एप स मतना बताना है टो जो तरीका पहले से दुसरे या दुसरे पहले दूसरे में लगेगा बही तरीका आगे अपलाई करेंगे तो सबसे पहले एप और S के लिए देख लेते हैं एप का कोड होता है 6 और S का कोड होता है 19 तो 6 से 19 बनने में आपका कितना जुड़ा 13 है अब देखिए आगे है L, Y L का कोड होता है 12 और By का होता है 25 तो 12 से 25 बनने में आपका कितना जुड़ा 13 अब देखिए I B है 9, V का होता है 22 29 से 22 बनने में कितना जुड़ा 13 तो सभी में 13 13 जुड़ रहा है तो ऐसे एक option लेना जिसमें 13 13 जुड़े 13 जुड़े तो एक option चेकरते हैं पहला है G पहला option चेकर थे जी का कोड़त है साथ टी का होता है बीस साथ से बीस बनने हम कितना जोड़ा 13 तो यहीं आपका अंसर हो जाएगा बांकि के तीन 19 का स्कॉर करेंगे तो 19 का स्कॉर किया 361 लाना है 366 तो इसमें च्छे एक्स्ट्रा और जोड़ देंगे तो हमें क्या मिल जाएगा अब निर्दे से प्रसंग्या 65-68 तक निर्भी प्रस्णों में दिये गए बिकल्पों में इसे विष्म सब्द इच्र अत्वा संख्या को चुनना है विष्म क्या होता है कि चार आप्सन आपके देदिया जाते हैं जिसमें से तीन option जो होते हैं वो आपके समान हो जाते हैं और एक option जो बसता है वो अन तीनों से क्या होता है भिन हो जाता है अलग हो जाता है संगत हो जाता है यह सभी नाम होते हैं तो च्छाचट में आपका विसम क्या होगा तो एक एक option चेकरते हैं कि समुद्र है महासागर है और जील है इन तीनों में क्या होता है पानी होता है लेकिन दल दल में पानी नहीं होता है ओके तो आपसेंडी आपका बिसम हो जाएगा ऑपसेंडी इस राइड अंसर 63-63 question देख रहे हैं इसमें भी सम बताना है तो एक एक option को चेक करते हैं पहला option चेक करते हैं A का code होता है 1 J का code होता है 10 तो 1 से 10 बना तो आपका कितना जोड़ा है 9 option भी चेक करते हैं A का code होता है 5 N का code होता है 14 5 से 14 बना आपका कितना जोड़ा है 9 आपसण सी चक करते हैं N का कोड होताए 14,W का होता है 23,14 से 23 बना तो आपका कितना जुड़ा है 9, देखे, तीन आपसण में आपके सेम होगे, तीन आपसण, आपसण A, आपसण B और आपसण C, क्यूंकि तीनों में 9-9 जुड़ रहा है, अब आपसण D चक करते हैं, पी का कोड़ होता है 16 W का होता है 23 तो इसमें कितना जुड़ रहा है साथ तो विसम कौन सा हो जाएगा option D option D is right answer देखिए 68-68 question इसमें आपको विसम बताना है तो कैसे करेंगे तो एक-एक option check करते हैं पहला option 170 अगर हम लोग 170 का लाश्ट वाला डिजिट नेगलेक्ट कर देते हैं तो हमारा क्या बचता है क्या बचता है 17 तो 17 आपकी क्या है एक अभाज संख्या हो जाएगी ओके एक अभाज संख्या हो गई आपकी ओके ओके यही तरीक अपनाते हैं जीरो हटाते है त्रेपन आया त्रेपन क्या है आपकी अब भाज संख्या हो जाएगी तो option A, option B, option D ये तीनों में भाजे संख्या है लेकिन option C में आपकी भाजे संख्या है तो option C is the right answer अगला है उनतरवा question निमले के सब्दों को सब्द कोस में आने वाले करम के अनुसाल लिखना है तो अंग्रेजी बढ़ माला में जिस अच्छर का इस्तान जहां पर होना होता है उनी अच्छरों के आधार पर आपको सब्दों को सेट करना है ओके तो आपका अंसर बनेगा option B पहले देखिए पहले नमबर पर आएगा तीसरा वाला और पांचवा वाला दूसरे नमबर पर कौन सा आएगा पांचवा वाला इफेस्मेंट फिर चौथा वाला जो आएगा ये आएगा तीसरे नमबर पर और फिर पहला वाला जो आएगा ये चौथे नमबर पर आएगा और दूसरा वाला इफेसिंग ये आएगा पांचवे नमबर पर करेंगे के विकल्पों में से बहुत सही विकल्प चुनिए जो अनुकरम को पूरा करें तो यहां देखे कोश्चन मार्क लगा हुआ है कैसे करेंगे बहुत ही सिंपल सा है देखे 11 से 17 बनाते हैं तो आपका क्या जुड़ रहा है छे और 17 से 23 बनाया कितना जुड़ रहा है छे तो आगे भी 6 जुड़ेगा तो 23 में 6 जोड़ेंगी तो आपका आजाएगा 29 और लास्ट में नमबर देखे 29 आ रहा है तो 29 देखे किस में आ रहा ह सी में सोट आगे लगा है कॉषचन मार्क क्वेस्ट को सबसे पहले जोड़ देते हैं उनिस और चब्विस को जोड़ा हमें तिसरी संक्या मिल जाती है पैंतालिस यही तरीका आगे अपलाई करेंगे अब उनिस को छोड़ कर अब हम लोग चब्विस और पैंतालिस को जोड़ देते हैं तो चब्विस प्लस पैंतालिस तो हमें आगली आगे नंबर मिल जाता है ए 116 फिर यही तरीका अपनाएंगे 71 में 116 को जोड़ देंगे तो जोड़ देते हैं तो हमें आंसर मिल जाएगा तो 7-8-1 187 आपका अंसर हो जाएगा तो आपसंटी इस राइट आंसर नेक्स्ट दिये गए प्रस्ट में निमलिखित विकल्पों में से बहस सब्द चुनिये ज अपका कौन सा नहीं बनेगा तो एक-एक option check करते हैं पहला औप्षिन है हैट के सारे अलफ़ाबेट handsome में आ रहे हैं तो देख लेते हैं तो देखे हैट में आपका T alphabate आ रहा है जो कि handsome में नहीं है तो देखे पहले यह option आपका मिल गया तो आपका option नहीं बन सकता तो option is the right answer अगला question है एक बिस्ष्ट कोड भासा में account को इससे लिखा जाता है तो इस कोड भासा में मैट्स को किस प्रकार लिखा जाएगा तो हम लोग क्या करते हैं account के सारे अलफाबेट सबसे पहले लिख लेते हैं a double c Democracy को कि उ एन टी इसके सारे अलफाबेट लिख लेते एक का कौड होता है एक सी का कोड कितने होता है 13 फिर आपका सिल फुल अगला है एन एन का कोड़ होता है 14 फिर अगला है टी का होता है 20 इससे आपका क्या बंडा है तो डी डवल एफ आर एक्स क्यू डबलू इनके भी अलफावेट कोड़ लिख लेते हैं तो डी का कोड़ कितना होता है चार एक्स का कोड़ कितना होता है छ से फिरSONC चाहर कोड़ होता है छ आर का कितना होता है अथरा एक्स का कोड़ होता है 24 नचीह क्यू का होता है 17 आप डवलो का होता है 20 आप देखें एक सि चार बना आपका क्या हूँआ तिन जुड़ा 3कू से छ sudah 3 भी बना आपका 3 जुड़ा, 3 से फिर 6 बना आपका कितना जुड़ा, 3 जुड़ा, 15 से 18 बना कितना जुड़ा, आपका 3 जुड़ा, 21 से 24 बना 3 जुड़ा, 14 से 17 बना 3 जुड़ा, और 20 से 23 बना 3 जुड़ा, सभी में आपका 3 तीन जुड़ा है, यही तरीका हम लोग मैस के अलफा लिख लेते हैं M A T H और S अब देखिए M का कोड होता है 13, A का कोड होता है 1, T का कितना होता है 20, H का कोड होता है 8, और S का होता है 19, प्रतिक में 3, 3 जोड देते हैं, तो 13 में 3 जोड देते हैं, आपका आजाता है 16, और 1 में फिर से 3 जोड देते हैं, तो आजाता है 24, बीस में आप 3 जोड देते हैं, तो आजाता है 23, आठ में 3 जोड देते हैं, तो आता है 21, उनिस में 3 जोड देते हैं, तो आ होता है 22 इनके अलफाबेट लिख लिथे हैं 16 इसका होता है पी का 6 होता है सब्सक्केस होता है डी का तैसा होता है डबलू का और 11 होता है के का 20 होता है हुवी का व तो यह जो आलफाबेट मेले यही अप two can साथ हो जाएगा और कौन से आप्शन में आ रहे हैं किन्स याप्शन राइट ने माइनस गश्र भाग लिए माइनस का आफ भाग और भाग का सोरी प्लस का अथ सबस्क्राइब प्लस का अर्थ है गुणा और भाग का अर्थ है जोड और गुणा का अर्थ है घटाओ तो एक एक क्वेशन दिया गया, इसको स्वल्ट करना एक क्वेशन को लिख लेते हैं 16 भाग 6 माइनस 2 प्लस 5 इंटू 3 चिन्नो को अप्लाई कर देते हैं 16 भाग भाग का मतलब उपर देखे क्या है प्लस है तो प्लस छे हो जाएगा फिर है माइनस माइनस का मतलब उपर क्या है भाग तो भाग लगा दिया दो फिर है प्लस प्लस का मतलब क्या है गोणा तो गोणा पांच हो जाएगा फिर है गोणा गोणा का मतलब है माइनस बॉर्ड मास रूल के एकॉर्डिंग सबसे पहले डिवाइड वाला सॉल्फ करते हैं तो 6 में 2 का डिवाइड करते हैं तो 3 आ जाता है तो 16 प्लस 3 इंटू 5 माइनस 3 अब देखे 16 प्लस 3 में 5 का मल्टिप्लाइ करेंगा ति 5 15 माइनस 3 ही हो जाएगा 16 और 15 कितना होता है 31 होता है 31 मेंसे आपका 3 जाएगा कितना आ जाएगा आपका दुबारा से कर लेते हैं 16 दुनी 32 मतलब 31 आपका यह आ गया और 31 मेंसे 3 गया तो आपका कितना बच रहा है सबसे पहले तो देखिए मैंने जो क्योशन उता रहा था यहाँ पर स्टार्टिंग में 11 था लेकिन मैंने 16 लिख ले तो यहाँ पर आप 11 कर लीजेगा ओके थोड़ी सी मिस्टेक हो गई है तो आप 11 कर लीजेगा तो 11-15 कितना हो जाएगा तो आपका 26 हो जाएगा कितना हो जाएगा 26 और 26 में से 3 जाएगा तो आपका कितना अंसर आजाएगा 23 तो option C is the right answer अब देखिए next question जो है वो आपका कथन निसकर्स का है जिसमें पहला कथन है सभी बस्ते मेज हैं तो सारे बस्ते क्या हो जाएंगे आपके मेज हो जाएंगे और कोई मेज लाल नहीं है तो कोई मेज जो है वो लाल नहीं होगा क्रॉस लग जाएगा अब निसकर्स क्या गयता है पहला निसकर्स है कुछ बस्ते लाल है तो देखे बस्ते का दूर दूर तक कोई समन नहीं है लाल से तो पहला गलत और दूसरा है सभी बस्ते लाल है तो बिल्कुल गलत हो जाएगा ये भी तो आपके दोनों आपके option जो है वो आपके cut हो जाएंगे तो इसमें हो जाएगा option C ना ही ना तो निसकर से एक और ना ही निसकर से दो सही है कौन सी उत्तरा करती प्रश्णा करती के पति रूप को पूरा करेगी सबसे पहले तो देखिए गाइस जहाँ पर question mark लगा हुआ है बहाँ पर figure को बनाना है तो सबसे पहले जहाँ जहाँ red point करें red align करें बही आपका figure बनेगा तो कर लेते हैं guys सबसे पहले तो अंदर जो एक box जो है खाली इस पर underline कर लेते हैं अब देखिए अंदर वाला circle है इसको पूरा कर लेते हैं अब देखिए color को थोड़ा सा change करते हैं जिससे आपको समाद में आए उपर देखिए दो black point है गुलावी color से कर रहे हैं तो नीचे भी दो black point आपके होंगे तो यहाँ पर भी एक black point red color से बना देते हैं अब देखिए side कटा कटा भाग है देखिए यहाँ सभी side कटा हुआ भाग मिल ला है तो जहां पर खाली जगह है यहां पर भी कटा भाग होगा और सभी में देखिए लाइने भी जा रहे हैं तो यहाँ पर भी line पूरी कर देते हैं बिकन जिसको बोलते हैं तो यह बिकन पूरा यहां से कर दिया अब देखिए उपर ददाएं तरफ देखें बाएं तरफ यहां बिंदी के सामने बिंदी है मतलब यहां पर भी बिंदी के सामने क्या हो जाएगी बिंदी हो जाएगी पॉइंट हो जाएगा रख दिया तो ऐसा figure आपका बन गया यह कौन से option में आ रहा है option A में तो option A is right answer दीगे उत्तराकरतियों में से उत्तराकरती को चुनना है जिसमें प्रश्णाकरती नहीं ही था है प्रश्णाकरती आप देख सकते हैं और उत्तराकरतियां भी आप देख सकते हैं कि फिगर वणा हुआ बश्णाकरती आप इसे पहले नेशे गोलवाला भाग आपका किसम मिल आया कोई Here to देखिये यहां पर option C में देखते हैं सबसाल देखे हैं नीचे आपका गोल वाला भाग मिल गया यह से ऐसे उसके बाद है गोल वाले भाग के बाद को दूबारा से देखते हैं दुआ जाइस अपसिन की अपकर डाराइट अंसर होगा कैसे सबसे खेल ऑले लीखे गोल वाला भाग आपका मिलेगा या आप गोल वाले भाग के उपर ये ऐसे चोखंडा है ये कहाँ पर मिलेगा तो आप देखे गोल ऐसे हो गया और उपर ये लाइन गई फिर ये फिर ये देखे मिल गया पूरा तो option seat right answer अगला यदि एक दरपन को ए भी रेखा पर रखा जाए तो दी गई उत्तरा करतियों में से कौन सी आकरती प्रश्णा करती का सही प्रतविम्ब होगी तो दरपन प्रतविम्ब बनाना है तो एक सबसे पहले हम लोग बॉक्स बना लेते हैं बाड़ा सा जिसमें दरपन होते हैं बारा होते हैं तो प्रतेक का खाने दे देते हैं ओके दो तीन चार पांच छे साथ आठ नव दस क्यारा और एक बारा तो बीच में आपकी सुई हो जाएगी अब देखिए परसना करती में बीच वाली ये सुई जो है ये आपकी कहां रहेगी बुलकल बही जगह प पर क्योंकि ये आकरती जो है बहुत चेंज नहीं होगी क्योंकि लेप्ट टू राइट चेंज करना है ना राइट टू लेप्ट भी चेंज करना है अब दूसरी वाली देखिए घड़ी सुई आपकी कैसी हो जाएगी ऐसे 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 तो यह आपकी फिकर बन गया दरप्व संबने सब्द अच्छों अथप संक्या को चुनना है तो देखिए यहां पर लगा हुए कोशन मार्क दिखिए गाइस बिद्धुत प्रभा का मात्रख होता है अंपिया मतलत दूसरे से पहला बनाते हैं तो फैयदम जो है वो किसका मात्रख होता है तो आपसे ने जल की कहर लगते हैं A.K.P. इनका लभावेड कोड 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 कितना होता है 11 पी 16 की है सोले कितना हुता 16जना है उन्हें इन सवह का हम लोग स्कॉयर कर देते हैं एक कै स्कॉयर एक एक ग्रहा का स्कॉयर होता है 101 ृव्षान उन्हें owe नंबर N O L का कोड कितना होता है 12 होता है N का कोड कितना होता है 14 होता है O का कोड कितना होता है 15 होता है सभी का स्कॉर कर देंगे 12 का स्कॉर होता है 145 14 का होता है 196 और 15 का होता है 225 ये नंबर जो है ये कहां पर मिला है Option B में Option B is right answer निर्दे से प्रसन संख्या 84 से 86 तक निम्लिकित प्रसनों में दिये गए बिकल्पों में से बिसम सब्द अच्छरत्वा संख्या को चुनना है तो बिसम क्या होता है कि चार आप्सन होते हैं तीन आप्सन जो होते हैं वो तो आपके क्या होते हैं समान हो जाते हैं एक option बसता है वो अन्न तीनों से बिन हो जाता है विसम हो जाता है ये सबी नाम होते हैं तो 84 में विसम कौन सा होगा लेकिए baseball football और hockey ये सब तीनों खेल जो है खुले में खेला जाता है खुले मैदान में लेकिन snooker जो है वो बंद मैदान में खेला जाता है बंद जगे पर खेला जाता है तो option B, option D is right answer अब 85 question है इसमें बिसम कौन सा होगा तो एक-एक option चेक करते हैं पहला option चेक करते हैं B का code होता है 2, O का होता है 15, H का होता है 8 2 से 15 बना आपका 13 जुड़ा 15 से 8 बना 7 घट रहा है option B चेक करते हैं E का code होता है 5, R का होता है 18, K का होता है 11 5 से 18 बन रहा है आपका 13 जुड़ा और 11 से 18 बन रहा है 7 घट रहा है दो option आपके सेम हो गए option C चेक करते हैं H का code होता है 8, U का कितना होता है 21, O का होता है 15 तो 8 से 21 बना 13 जुड़ा और 21 से 15 बना 6 घट रहा है आपका option D चेक करते हैं K का होता है 11, X का होता है 24, Q का होता है 17 11 से 24 बना 13 जुड़ा और 24 से 17 बना 7 घट तो option C में देखें लास्ट में 6 घट रहा है बांकी सभी में 7 घट रहा है तो बिसम हो जाएका option C अब देखिए 86 में आपको बिसम बताना एक कोशन मैं आपको दे रहा हूं कमेंट बॉक्स में कमेंट करके इसका अंसर जरूर बताईएगा क्योंकि ये कोशन आपका कल एक्जामें आ सकता है तो आजके इस वीडियो में इतना ही थैंक्यो धन्यबाद